तो नहीं हम नहीं जानते हैं, रसोड़े में कौन था, तो वही बोला है। तो अकाउंटेबल मतलब किसी बात के लिए जवाबदेह, इस बात के लिए जवाबदेह कौन है, ना तुम थी ना मैं था, तो रसोड़े में कौन था, इस बात का जवाब दे दो। तो अकाउंटेबल मतलब किसी बात के लिए जवाबदेह कौन था, राशि। एकदम कोर्ट जज के सामने चुपचाप रहना है, वहाँ थोड़ी बोलना सनी देओल जैसन तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख, दो बार आर तो तुम भीतर ढुका, तारीख पे तारीख, वो खाली फिल्म में चलेगा, यहाँ कोई नहीं बोल सकता इधर, ठीक है। बड़ा बड़ा हस्ती जा करके कोर्ट में चुपचाप रहता है, तो वो चिल्ला नहीं सकता है तारीख पे तारीख तारीख, वो तो पकड़ तो और कहतो बेटा दो महीना खातिर ले, अब तू दो साल के लिए भीतर चलिए। अभी हम पढ़ेंगे MB Book का वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, ये ए से जेड तक जो है ना उसको पढ़ेंगे, कंप्लीट करेंगे ए से जेड तक, ठीक है, जल्दी जल्दी कंप्लीट करेंगे। और हम क्या करेंगे कि इसको ट्रिक से याद करेंगे। अगर आपको याद है तो आप कृपया करके इस वीडियो को नहीं देखें, क्योंकि याद है तो क्यों देखना, टाइम पास नहीं करना है। तो अगर नहीं याद है, अगर लगता है कि हाँ दो चार को भूल जाते हैं और उसका ट्रिक नहीं पता है, तो आप ट्रिक से देख सकते हैं इसको, ठीक। अगर लगे कि फ़ायदेमंद है तो कंटिन्यू रहिए। तो आगे बढ़ते हैं, पूरे ए से ए टू जेड चलेंगे, MB Book का वन वर्ड चल रहा है, ठीक, ए से जेड तक चलेंगे। अभी ए स्टार्ट किए। अबेटर का मतलब होता है कसाई खाना। अबेटर का मतलब क्या होता है, कसाई खाना, जहाँ बकरा उकरा काटा जाता हो या फिर जहाँ काटा जाता हो कोई भी चीज़, जहाँ मांस मछली कटता हो, उसको कसाई खाना बोलते हैं। तो ये लिखा है अबेटोर, अबेटर लिखा है अबेटर, लेकिन हम पढ़ते हैं इसको अबे तोर, अबे तोर, तोर मतलब तुम्हारा, अबे तोर खसीवा खस्सी, खस्सी बकरा बकरा, अबे तोर, अबे तोर, अबेटर अबे तोर, अबेटर अबे तोर। तो अबे तेरा खस्सी को कसाई खाना में ले गया काटने के लिए, अबेटर अबे तोर। तो अबे तोर कहाँ ले गया बकरा को, कसाई खाना में काट काटने के लिए ले गया। अबेटर अबे तोर, तो अबे तोर जो बकरा है उसको कहाँ ले गया, कसाई खाना में ले गया है। क्या करने के लिए, काटने के लिए। तो याद तो हो गया अबेटर अबे तोर। अबोट का मतलब, अबोट का मतलब होता है चर्च का मुख्य पादरी। अबोट का मतलब क्या होता है, चर्च का मुख्य पादरी। तो सवाल पूछ रहे थे चर्च का मुख्य पादरी आजकल देखते हैं बस उसमें नहीं मिलता, कहाँ गया? बोलता है अरे अब वो बोट से जाते हैं, अब बोट, अब बोट, अब बोट, अब बोट, अब बोट से जाते हैं वो। कौन? चर्च का मुख्य पादरी। अब बस उससे नहीं जाते, टेम्पो में नहीं जाते, अब बोट से जाते हैं, बोट है ना, पानी वाला बोट से। तो अब बोट यानी अब बोट से जाते हैं कौन, चर्च का जो मुख्य पादरी है अब बोट से जाते हैं। एब्रिविएशन का मतलब होता है किसी शब्द समूह का संक्षिप्त रूप। एब्रिविएशन मतलब क्या होता है, किसी शब्द समूह का संक्षिप्त रूप, एब्रिविएशन। यहाँ क्या लिखा है, एब्रिविएशन, किसी शब्द समूह का संक्षिप्त रूप, अब्रीवेशन। अबरी, अबरी का मतलब अबर नहीं बोलता है, अबर आओ तुम हम तुमको बताते हैं, वही है अबरी। और अब्रीविएशन, अब्रीविएशन का मतलब याद रखते हैं कि अब्रीविएशन का मतलब याद रखते हैं कि अबरी भैंसन, भैंस, अबरी भैंस।
और इस साला अबरी भैंस है ना, उसको साला उसको बहुत लंबा से घुरा के ले जाते हैं चरने के लिए ना, अब संक्षिप्त रास्ता से ले जाएंगे, छोटा रास्ता से ले जाएंगे। अब्रीविएशन अबरी भैंस, अब्रीविएशन अबरी भैंस, अबरी भैंस को संक्षिप्त रास्ता से ले जाएंगे, मतलब किसी शब्द समूह का संक्षिप्त रूप, है ना, बड़ा सा रास्ता को छोटा रास्ता कर रहे हैं, तो शब्द समूह का संक्षिप्त रूप अब्रीविएशन, अबरी भैंस, अबरी भैंस को कहाँ ले जाएंगे, छोटा रास्ता से ले जाएंगे, संक्षिप्त रास्ता से ले जाएंगे। तो अब्रीविएशन अ किसी शब्द समूह का संक्षिप्त रूप अब्रीविएशन अब्रीवेशन, अबरी भैंस को क्या करेंगे तो छोटा संक्षिप्त रास्ता से ले जाएंगे, तो उसको शब्द समूह का संक्षिप्त रूप बोलते हैं अब्रीविएशन। अब्डिकेट का मतलब तो है स्वेच्छा से त्याग देना, खुद अब्डिकेट। अब्डिकेट मतलब क्या होता है, स्वेच्छा से त्याग देना। लिखा है अब, यहाँ लिखा है दी, यहाँ लिखा है कैट। दी मतलब क्या था, हम लोग गांव में बोलते हैं दीदी को दी बोलते हैं, दी कहाँ है, बड़ी दी छोटी दी, ऐसा बोलते हैं ना, तो दी बोलते हैं। तो अब डी कैट, स्वेच्छा से त्यागना। अब जो है दी यानी दीदी जो है वो कैट को क्या कर दी, त्याग दी, बोली जा ठीक है, मतलब ले गया होगा कुकुर उकुर पकड़ के उसको, है ना, तो बोली जा जाने दो, रोने से कोई फायदा नहीं है, जाओ त्याग दिए उसको। तो अब डी कैट, अब जो है दी जो है दी दीदी वो कैट को क्या कर दी, स्वेच्छा से त्याग दी। अब डी कैट स्वेच्छा से त्याग देना। तो अब जो है दी क्या कर दी, कैट को त्याग दी, मतलब स्वेच्छा से त्याग देना। अबेरासन का मतलब होता है सामान्य से अलग। अबेरेशन मतलब सामान्य से अलग। मान लेते अभी झोला लेके जा रहा है, कहाँ जा रहा है, जा रहे हैं कोटा वाला चावल लाने के लिए, कंट्रोल जा रहे हैं, चावल मिलता है ना सरकारी वाला, एक रुपये किलो, वो लेके जा रहे हैं। बोलते क्या बात करते हैं, नहीं हम सामान्य से अलग है ना, थोड़ा गरीबी रेखा में आ जाते हैं। तो अबे कहाँ जा रहा है, राशन लाने। अबे राशन, अबे कहाँ जा रहा है, अबे हम राशन लाने जा रहे हैं, हम थोड़ा सामान्य से अलग है ना, तुम लोग सब जनरल में, सामान्य मतलब जनरल, तुम लोग जनरल में, हम थोड़ा पिछड़ा वर्ग का है। तो अबे राशन, अबे राशन लाने जा रहे हैं हम, काहे ले, हम सामान्य से अलग है बाबू, तुम लोग सामान्य है, हम लोग अलग है, उससे भी नीचे है हम लोग। तो सामान्य से अलग होना अबेरासन, अबेरासन मतलब सामान्य से अलग। एबहोर का मतलब होता है घृणा करना। एबहोर का मतलब क्या हो गया, घृणा करना। याद कैसे रखेंगे एबहोर का घृणा करना, तो ऐसे याद रखते हैं। देख हम इंग्लिश वो एक इंग्लिश का नहीं लिखे इंग्लिश, क्योंकि आप जान रहे होंगे कि यहाँ जगह नहीं होता है लिखने का, ठीक है। डिजिटल बोर्ड आता है ना तो मस्त से टाइप करके रखते हैं, कॉपी पेस्ट करके मस्त पढ़ा देते हैं, ठीक है। तो याद रखिए कि हिंदी याद करने के बाद ना सरकारी स्कूल वाले खाली हिंदी चाहे करो, कोनो तरह कुछ काज के तो मारिए देना है ना, ऐसा। तो यहाँ लिखा है अभोर, क्या भोरे भोरे बात करता है तुम घृणा करने वाला बात, भागिए। भोर मतलब सुबह, भोर मतलब क्या होता है, सुबह। तो अभोर का मतलब होता है घृणा करना। क्या भोरे भोरे, भोर मतलब सुबह होता है ना, अब भोर तो लिखा है अभोर, क्या अब भोर, अब भोरे भोरे एकदम घृणा करने वाली बात मत करो, है ना। कहा साला एक नंबर दो नंबर बात करता तो बात, तो अब भोर, अब भोरे भोरे ये सब बात मत करो। तो अब भोर मतलब घृणा करना। ऑब्जेक्ट मतलब बहुत बुरा या दयनीय स्थिति।
ऑब्जेक्ट मतलब क्या होता है? बहुत बुरा या दयनीय स्थिति, ऑब्जेक्ट। तो अब जैकेट ऐसे पढ़ते हैं, ऑब्जेक्ट को पढ़ते हैं अब जैकेट, ऑब्जेक्ट, अब जैकेट, अब जैकेट बहुत दयनीय स्थिति में आ गया यार, फट गया, देखो इधर भी फट गया, इधर भी फट गया, इधर भी फट गया। ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट क्या है? तो बहुत बुरा हो गया है मेरा जैकेट। अब जैकेट क्या हो गया? बहुत बुरा हो गया, मतलब दयनीय स्थिति में हो गया। अब जैकेट क्या हो गया? बहुत बुरा हो गया है, दयनीय स्थिति में हो गया है ऑब्जेक्ट। अबोलिश का मतलब होता है पूरी तरह खत्म कर देना। अबोलिश का मतलब क्या होता है? पूरी तरह समाप्त कर देना, पूरी तरह समाप्त कर देना। एक ही काम को लगल है डेली डेली करने में, साला आज बनाए आज टूट गया, आज बनाए कल भी टूट गया, बोला यार क्या करें। अब बोली, अब वो बोली जो बना रही थी, अब बोली, अब बोली, अरे यार इसको पूरी तरह समाप्त करो, मेरा दिमाग खा रहा है ये, मेरा दिमाग खा रहा है, तुम खत्म करो इसको। अब बोली, अब बोली, अब बोली, वो क्या बोली अब? तो अब बोली पूरी तरह से क्या करो, समाप्त कर दो। अब बोली, अब बोली, अब बोली कि तुम क्या कर दो, इसको पूरी तरह समाप्त कर दो। अब बोली, अब बोली, पूरी तरह समाप्त कर दो इसे। एबोरिजिनिस मतलब मूल निवासी, किसी जगह का मूल निवासी, ओरिजिन। तो यह क्या लिखा है? ओरिजिन। और ओरिजिन का मतलब क्या होता है? मूल बिंदु। ओरिजिन मतलब क्या होता है? मूल बिंदु, जहां से वो पनपा है, जहां से वो उत्पन्न हुआ है। तो अब ओरिजिन, तो अब ओरिजिन मतलब किसी जगह का मूल निवासी, जहां से उत्पन्न हुआ है ना, ओरिजिन तो इसी को बोलते हैं ना। ओरिजिन पॉइंट कौन है? ये होता है मेरा ओरिजिन पॉइंट, यहीं से उत्पन्न हुआ ना लाइन, तो इसको बोलते हैं ओरिजिन पॉइंट। तो ओरिजिन पॉइंट मतलब मूल बिंदु, तो मूल बिंदु यानी कि किसी जगह का मूल निवासी होगा अब ओरिजिनिस, तो वही अब ओरिजिनिस मतलब किसी जगह का मूल निवासी। अब्सकॉन्डर मतलब कानून से भागा हुआ व्यक्ति। अब्सकॉन्डर मतलब कानून से भागा हुआ व्यक्ति, भगौड़ा, विजय माल्या है ना, कानून से भागा हुआ व्यक्ति अब्सकॉन्डर। ओ तो बोलता है रे देख जेल से भागा लो, बेच के बच के रही हो। बोलता है अब से कौन डरता है उससे, अब से कौन डरेगा उससे, कानून से भागा हुआ व्यक्ति से कौन डरता है, अब से कौन डर, अब्सकॉन्डर, अब से कौन डरेगा उससे, कानून से भागा हुआ व्यक्ति है वो, अब से कौन डरेगा उससे, एक बच्चा ना डरे तो हम कहाँ डरे, चलो मारे एक झप सूझ जा, बाप चिल्लाने लगे उसका। अब्सकॉन्डर, अब से कौन डरेगा उसका, कानून से भागा हुआ व्यक्ति वो खुद है तो अब से कौन डरेगा, कानून से भागल अपने, अपने वो भागल, अपने डर डर के भाग रहा तो उससे कौन डरेगा, अब्सकॉन्डर तो अब से कौन डरेगा, वो कानून से भागा हुआ व्यक्ति है। अब्जॉर्प्शन मतलब सोखने की प्रक्रिया, एब्जॉर्ब करना ही तो बोलते हैं कि अगर कुछ वीडियो में अगर आपको लग रहा है कि हम ट्रिक एब्जॉर्ब कर रहे हैं, आप सीख रहे हैं, आप सोख रहे हैं, तो इसका मतलब आप रेगुलर रहिए। तो ये एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्ब का मतलब होता है सोखने की प्रक्रिया, एब्जॉर्ब का मतलब क्या होता है? सोखने की प्रक्रिया, एब्जॉर्प्शन मतलब सोखने की प्रक्रिया। अब्सर्ड का मतलब होता है, सॉरी अब्स्ट्रूज का मतलब होता है जिसे समझना मुश्किल हो। अब्स्ट्रूज मतलब क्या होता है? जिसे समझना मुश्किल हो। ऐसे याद रखते हैं, लिखा है अब्स्ट्रू, अब्स्ट्रूज, है ना। हम बार बार बोल रहे हैं कि हम प्रोनाउंसिएशन वैसा ही करते हैं जैसा स्पेलिंग रहता है, ताकि की स्पेलिंग दिक्कत ना हो, ठीक है, वैसे ही करते हैं। जैसे अगर डी ई एन टी को डेंट होता है, एक बार डी ए एन टी भी अगर डेंट हुआ तो हम डी ए एन टी को डांट पढ़ देते हैं, ठीक है, ये आप याद रखिएगा कि जैसे अच्छा लगता है वैसे पढ़ते हैं, तो प्रोनाउंसिएशन पर मत जाइए, क्योंकि हम स्पेलिंग याद रखने के लिए सरकारी स्कूल ना, तो हमको कोई बोलेगा कि लिखो डेंट, तो डी ई एन टी भी होता है डेंट और डी ए एन टी भी होता है डेंट, तो इसको हम डांट पढ़ देते हैं, रिडंडेंट ये कर देते हैं, ठीक है, इंसिडेंट डी ई एन टी कर देते हैं, उसी तरह से पढ़ देते हैं, ठीक है, तो अपना स्पेलिंग के अनुसार पढ़ते हैं। तो यहाँ लिखा है अब्स्ट्रूज, तो अब से ट्रू बोलना यार, काहे ट्रू बोलेंगे यार, अरे समझने में बहुत मुश्किल होता है दोस्त। तो अब्स्ट्रूज, अब से ट्रू बोलेगा तो मतलब हमेशा सच बोलेगा, काहे सच बोलेंगे, तो जिसे समझना मुश्किल हो, तो स-, बहुत मुश्किल होता है समझने में। अब्स्ट्रूज जिसे समझना मुश्किल हो, अब से ट्रू बोलना यार समझना बहुत मुश्किल है, अब्स्ट्रूज समझना बहुत मुश्किल है, तो अब्स्ट्रूज, अब्स्ट्रूज मतलब होता है जिसे समझना बहुत मुश्किल हो। आगे अब्जर्ड का मतलब होता है बेतुका, अब्जर्ड का मतलब बेतुका, अब्जर्ड अबसर। जैसे अभी हम अच्छे से पढ़ा रहे, बोले तू क्या नंबर लाया रे सर, सौ में पंचानवे, तू रे सौ में पचहत्तर, अरे तू बेकार आदमी, तू कितने लाया सौ में पचास, तो तू जगह लायक नहीं है, तू सौ में पैंतीस, तो तू मरने लायक है रे बिना पानी का। तुम कितने लाए, तुम्हारे तो धरती में भी जगह नहीं है, कोई प्लेनेट में जगह नहीं है, तू तो ऐसे ही घिसिया मर जा। तो क्या बोल रहे, बेतुका बात बोल रहे हैं ना। तो एब्सर मतलब अवसर क्या होने वाले हैं, बेतुका बातें बोलने वाले हैं। अब्सर्ड अवसर, अब्सर्ड अवसर, अवसर क्या बोलने वाले हैं, बेतुका बातें बोलने वाले हैं। अब्सर्ड अवसर, बेतुका बातें। अब्यूज का मतलब तो जानते होंगे, गाली देना, और नहीं तो ऐसा याद करना कि साला अभी तक मस्टरवा टकल मोड़ा ठीक बोल रहा था, अब यूज कर रहा है गाली। अभी तक मस्टरवा ठीक बोल रहा था, साला अब यूज कर रहा है गाली। अब यूज, अब यूज क्या कर रहा है, गाली यूज कर रहा है, तो अब यूज मतलब गाली देना। अकोलेड का मतलब होता है प्रशंसा, फिजिक्स में पढ़े होंगे, लेड का मतलब होता है सीसा, लेड का मतलब क्या होता है सीसा, इसका लैटिन नाम होता है पीबी, प्लूम्बम, ठीक है। तो लेड मतलब सीसा होता है, एको लेड प्रशंसा करना, एको मतलब एक भी, एको मतलब एक और लेड मतलब सीसा, एको लेड, एको लेड। अब दुकान गए थे खरीदने के लिए, बोले एक काम करो तो लाओ तो वहाँ क्या बोलते हैं <clears throat> खाने वाला टेबल को क्या बोलते हैं, कौन table, dressing table, dining table, उसको तब डाइनिंग टेबल है उसमें बोले अगर शीशा रखेंगे लेकर के आओ तो उसमें, तो बोला क्या लाना है, पांच को लाना नहीं, एक में नहीं आटेगा, एक में नहीं लगेगा। तो एक को लेड, अब जब पांच को लाया लेकिन एक को लेड नहीं तोड़ा, वो एक भी लेड यानी एक भी शीशा नहीं टूटा उससे, मस्त से एकदम बाइक में आ गया। तो एक लेड, एक को लेड नहीं टूटा तो लोग उसके क्या कर रहे हैं, प्रशंसा करने, वाह बेटा तब तो तू जवान ही। तो एको लेड मतलब प्रशंसा करना, एक को लेड नहीं टूटा उससे, एक को शीशा नहीं टूटा तो लोग उसकी क्या कर रहे हैं, प्रशंसा कर रहे हैं। अकम्प्लिस मतलब होता है किसी अपराध में अपराधी का साथ देने वाला, किसी अपराध में अपराधी का साथ देने वाला को बोलते हैं अकम्प्लिस।
तो जैसे हम अपराध करने के लिए जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो जा रहे हैं, अरे साला ओकर भौजी बड़ी गोर आयल हो, अभी शादी होलो, जाइए आंख मार के आओ, ये टोक से आंख मार के आएंगे। तो बोल रहे कि चल जीबी का, वह नारे समाज में कान उठा बैठी करा दो, समाज में कान उठा बैठी करना पड़ेगा। या कम प्लीज, अरे चलो ना, नहीं चलो ना, अरे आ कम प्लीज, आ कम प्लीज, आ कम प्लीज, आ कम प्लीज प्लीज, आ ना प्लीज आ नहीं रे, मदद मिल जाएगा। हम एक अक्षर मारबो तू दूसर का अक्षर मारियो, ओकर बाद दोनों मारतो झप से, तो हम लेके भाग जेबो भग से। तो अकम्प्लीस, तो यह आ कम प्लीज, आओ कम प्लीज, काहे जा रहे अपराध कर रहे तुम भी साथ दो। तो आ कम प्लीज, अकम्प्लीस मतलब आओ कम प्लीज, आना आना, come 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 please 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 यार आन यार। तो अकम्प्लीस मतलब किसी अपराध में अपराधी का साथ देने वाला, किसी अपराध में अपराधी का साथ देने वाला। आओ कम प्लीज, चलो कहाँ जा रहे हैं अपराध करने, चलो हम भी चलेंगे अपराध करने, ऐसा। अकाउंटेबल मतलब किसी बात के लिए जवाबदेह। अकाउंटेबल का मतलब क्या होता है, किसी बात के लिए जवाबदेह। अगर मान लेते हैं अकाउंटेंट का पोस्ट मिल गया सीजीएल में, तब तो आप ही किसी बात के लिए जवाबदेह तो आप ही होंगे ना, कि कितना क्या हुआ क्या नहीं है, अकाउंट पूरा सजाना है, जनरल लेजर फलना चिलना ढकना, डेबिट कैश क्रेडिट कैश, ये सब लिखना होगा, और इसका जवाबदेही तो आप ही होंगे। तो अकाउंट अगर आपको लेना, अकाउंट अगर पढ़ते हैं तो उसमें क्या होता है, जवाबदेही, किसी बात के लिए आप ही को जवाब देना होगा अगर अकाउंटेंट बने तो। तो अकाउंटेबल मतलब होता है किसी बात के लिए जवाब दे, और नहीं तो ऐसे समझते हैं अकाउंट मतलब खाता जो खुलाते हैं उसको अकाउंट बोलते हैं। टेबल कि साला मेरा खाता टेबल पर रखा था, कहाँ दिया, कहाँ गया, तो हम इस बात के लिए जवाबदेह हैं क्योंकि रखे हम हैं। तो अकाउंट टेबल, अकाउंट तो टेबल पर रखा था रे, के ले लिया रे, इस बात के लिए जवाबदेह कौन है, तो, तो नहीं हम नहीं जानते हैं, रसोड़े में कौन था, तो वही बोला है। तो अकाउंटेबल मतलब किसी बात के लिए जवाबदेह, इस बात के लिए जवाबदेह कौन है, ना तुम थी ना मैं था, तो रसोड़े में कौन था, इस बात का जवाब दे दो। तो अकाउंटेबल मतलब किसी बात के लिए जवाबदेह कौन था, राशि। तो अकाउंटेबल मतलब किसी बात के लिए जवाब दे, तो वो बात के लिए जवाब दे। अक्वेस का मतलब तो है बेमन का, परंतु बिना विरोध किए स्वीकार कर लेना। अक्वाइस, अक्वाइस का मतलब क्या होता है, बेमन का, परंतु बिना विरोध किए स्वीकार कर लेना। अक्वाइस, A C Q U I E, spelling पूछता है इसका, इसलिए याद रखेगा। A C Q U I E, अब याद रखिए ऐसे, एक्सेप्ट सी आई ई, 90% पे काम चल जाता है। एक्सेप्ट सी आई ई, बोल एक्सेप्ट सी आई ई, बोलिए एक्सेप्ट सी आई ई, बोल एक्सेप्ट सी आई ई, मतलब एक्सेप्ट मतलब क्या होता है, छोड़कर, एक्सेप्ट मतलब छोड़कर। तो एक्सेप्ट सी आई ई, जहां सी नहीं है, एक्स अगर सी छोड़ के आया तो आई ई होगा, तो सी छोड़ के आया तो आई ई है, ठीक है, ऐसे याद रखते हैं। तो 90% काम करता है एक्सेप्ट सी आई ई, जब सी नहीं निकल नहीं है तो आई ई होगा, सी है तो फिर ई आई हो जाएगा, ठीक है। तो अक्वाइस मतलब होता है बेमन का परंतु बिना विरोध किए स्वीकार। जैसे न बोलता है कि ले लखो, अब साला मेहमानी में गए हैं, हमको पसंद नहीं है, बलसाही हमको पसंद नहीं है, और मेहमानी में क्या बोलता ले बलसाही को, अब साला बोल भी नहीं करते। मतलब क्या है कि बेमन का है, मन नहीं कर रहा है, लेकिन फिर भी बिना विरोध किए, ना के वैसे बोला भी नहीं और ले लिए, बोले चल साला कैसे मना करे, है ना। तो उसको बोलते हैं अक्वेस। क्या बोलते हैं उसको? अक्वेस का मतलब होता है बेमन का परंतु बिना विरोध किए स्वीकार कर लेना, अक्वेस। क्या बोलते हैं उसको? अक्वेस। अब बोल रहा है कि अब ऐसे पकड़ते हैं ना कुछ इसका साउंड राइमिंग, अब कैस, अब कैस, अब कैस, अब कैस, अब कैसे साला ऐस करे यार, अब कैसे, अब कैस, अब कैस, अब कैसे, अब कैसे करे, अब तो स्वीकार करना ही पड़ेगा। तो बेमन का परंतु स्वीकार करना, अक्वाइस अब कैस, तो अब कैसे करे यार, अब तो स्वीकार करना पड़ेगा। अक्वाइट का मतलब होता है आरोप से बरी करना। मतलब हम लोग क्या होते हैं, कोर्ट उट ले जाता है तो हम लोग को फिर अदालत में पेश किया जाता है, उसके बाद बोलता है कि ये बाई जो जो बोलता है क्या बोलता है उसको बरी कर दिया जाए, तो ये अक्वाइट तो नहीं बोलता एकदम कोर्ट जज के सामने चुपचाप रहना है। वहाँ थोड़ी बोलना सनी देओल जैसन तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, दो बार आर तो तुम भीतर ढुका, तारीख पे तारीख, वो खाली फिल्म में चलेगा, यहाँ कोई नहीं बोल सकता इधर, ठीक है। बड़ा बड़ा हस्ती जा करके कोर्ट में चुपचाप रहता है, तो वो चिल्ला नहीं सकता है तारीख पे तारीख तारीख, वो तो पकड़ तो और कहतो बेटा दो महीना खातिर ले, अब तू दो साल के लिए भीतरे जो भेज देगा वो। तो अक्वाइट, तो जो अक्वाइट, अब तुम चुप रहो, अब क्वाइट, अब क्वाइट रहो, चुप रहो। क्यों चुप रहे? क्योंकि आरोप से बरी होने वाला, अभी कुछ बोलेगा तो फिर ढुका दे अंदर, फिर घुसा देगा। तो अक्वाइट, अब क्वाइट, अक्वाइट, अब क्वाइट, अब क्वाइट रहो, आरोप से तुम बरी करने वाला है, आरोप से बरी होने वाला है। अक्वाइट, अब क्वाइट रहो, आरोप से बरी करना। अक्रीमोनियस का मतलब होता है कटु, नाराजगी भरा, है ना। अक्रीमोनियस का मतलब क्या होता है? कटु या नाराजगी भरा। अक्रीमोनियस बोलता है कि अरे यार तू नाराज कहाँ है? बोलता है नाराज है तू दली पैसवा एकरा, तुम दिया इसको पैसा नहीं, एकरो मनी दो, एकरो मनी दो, एकरो का मतलब इसको, है ना, एकरो मनी दो, एकरो दो, एकरो दो न तुम क्या दे, मनी मनी, इसीलिए तो नाराज है। एक्रोमोनियस, एक्रीमोनियस, एकरो भी मनी दो, एकरो मनी दो, एकरो, एकरो, इसको दिया, हाँ, इसको दिया, हाँ, एकरो दो, क्या दे, एक्रो मनी दो। एक्रीमोनियस मतलब नाराजगी भरा, तब नाराजगी क्या होगा, नहीं होगा, कटु एवं नाराजगी भरा, एक्रीमोनियस, एक्रोमोनियस, एक्रीमोनियस, एक्रोमोनियस, तो एक्रोमनी दो, एक्रो दो मनी, एक्रो दो, एक्रीमोनियस मतलब कटु एवं नाराजगी भरा। तो ये था पूरा का पूरा भी, ए वाला बीस हुआ है और भी है, तो ये था, आपको सहायता मिलेगा इसमें ट्रिक से याद करने में, मजा भी आ जाएगा। एक बार देखिएगा ना तो गारंटी देते हैं कि दोबारा भूलिएगा नहीं। और जब अगर लगता है कि हम धीरे धीरे भूल रहे हैं तो एग्जाम के टाइम क्या करना है, एकदम डबल फास्ट करके देखना है। अगर बीस मिनट का वीडियो है, डबल फास्ट करिए दस मिनट में खत्म, बारह मिनट का है छह मिनट में खत्म, आठ मिनट का है चार मिनट में खत्म, क्योंकि एक बार अगर देखा रहेगा ना तो दोबारा टाइम नहीं लगता है, ठीक है। और ये ट्रिक है तो कभी भूलेंगे नहीं। तो हम जैसे याद किए हैं वैसे ही आप लोग को याद करवा रहे हैं। अगर लगे कि हम सीख रहे हैं तो आप रहिए हमारे साथ कंटिन्यू। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।